नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस एफटीआर सेशन में मैं डील कर रहा हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। आपको यह भी बता दूं कि अपने इस एफटीआर के वीडियो में मैं लेकर आया हूं बस्तर संभाग से कुछ प्रश्नों को। लेकिन प्रश्नों पर जाने से पहले आप सभी के लिए एक विशेष सूचना। अगर इस CGPSC प्री 2020 के लिए आपकी current affairs की तैयारी बची रह गई है और आप चाहते हैं कि मैक्सिमम 25 घंटे खर्च करके आप न सिर्फ छत्तीसगढ़ बल्कि राष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय और साथ ही साथ छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण की संपूर्ण कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी कर लें, वह भी एक न्यूनतम शुल्क पे, तो Competition Community छात्र हित में आप सभी के लिए लेकर आ रहा है कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम। इस प्रोग्राम में मैक्सिमम 25 घंटे देके कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से तैयारी की जाएगी छत्तीसगढ़ समसामयिकी की, राष्ट्रीय समसामयिकी की, साथ ही अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी की भी। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ का आर्थिक सर्वेक्षण भी कराया जाएगा आप सभी को कवर। इसके साथ मैं यह भी बता दूं कि यह संपूर्ण जो course है आप सभी के लिए अवेलेबल हो जाएगा 15 जनवरी 2021 के दिन संपूर्ण रूप से, वह भी एक न्यूनतम शुल्क पर। और यह भी आपको जानकर बहुत ही हर्ष होगा कि 12 जनवरी से ही इसका जो रजिस्ट्रेशन है वह चालू हो चुका है। तो इंतजार किस बात का है आप सभी को, बस एक महीने का समय ही बचा रह गया है CGPSC की प्री के लिए। और आपको कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से इन चार टॉपिक्स की अगर तैयारी करनी है तो आज ही इस कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम का लाभ आप सब उठा सकते हैं। तो यह थी आप सभी लोगों के लिए एक विशेष सूचना। अब चलते हैं हम किस पे, तो प्रश्नों पे। तो आज का पहला प्रश्न है, सकल नारायण की गुफा छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो देखिए यह जो मैप है, यह मैप है बस्तर संभाग का, जिसमें यह जिला है कांकेर, फिर कोंडागांव, फिर बस्तर, फिर है सुकमा, दंतेवाड़ा, नारायणपुर और बीजापुर। अब अगर हम देखें इस बीजापुर जिले को, तो इस बीजापुर जिले में तीन बहुत महत्वपूर्ण गुफाएं हैं, जिसमें पहले है सकल नारायण, दूसरा है नाडा पल्ली और तीसरा है अवापल्ली। आपको बता दूं छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट का ये बड़ा ही फेवरेट क्वेश्चन है। लगातार दो साल इस नाडापल्ली और अवापल्ली के संदर्भ में प्रश्न पूछा गया था। तो आपको ध्यान रखना है कि बीजापुर जिले में क्या है, तो सकल नारायण गुफा, नाडापल्ली गुफा और अवापल्ली गुफा। अब प्रश्न पर वापस आ जाएं तो हमने क्या देखा, यह जो सकल नारायण गुफा है यह छत्तीसगढ़ के किस जिले में है, तो हमने देखा छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में है। चूंकि बीजापुर ऑप्शन ए में दिया है इसलिए ऑप्शन ए जो है यह सही उत्तर होने वाला है आपके पहले प्रश्न का। तो यह हो गया हमारा पहला प्रश्न। अब चलते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। अब देखिए, अब है हमारा दूसरा प्रश्न जो पूछ रहा है या जिसमें पूछा गया है कि बेरुड़ी नदी किसकी सहायक नदी है। ऑप्शंस में है नारंगी, शबरी, इंद्रावती और उपरोक्त में से कोई नहीं। अब देखिए, यह है बस्तर संभाग। अब बस्तर संभाग से प्रवाहित होती है एक मुख्य नदी, आती है उड़ीसा से, और इस नदी का नाम क्या है, तो नाम है इंद्रावती। और यह जो इंद्रावती नदी है असल में किसकी सहायक है, तो है गोदावरी नदी की। और यह जो नदी मैंने बताया क्या नाम, तो इंद्रावती। अब यूं तो इस इंद्रावती नदी की बहुत सी सहायक नदियां हैं। अगर उत्तर की ओर से आने वाली सहायक नदियों की मैं बात करूं तो पहले है नारंगी नदी, उसके बाद है बोर्डिंग नदी, उसके बाद देखा जाए तो एक नदी आती है नारायणपुर से, नाम है गुडरा। इसके बाद राजनांदगांव से आने वाली एक नदी, नाम है क्या, तो नाम है कोटरी नदी। तो हमने कौन-कौन सी नदियों को देखा, तो पहले देखा नारंगी, उसके बाद देखा है हमने बोर्डिंग, फिर देखा गुडरा, उसके बाद कौन सी नदी देखी, तो कोटरी नदी। इसके बाद एक और नदी है जिसका उद्गम नारायणपुर से ही, नाम है क्या, तो निबरा नदी। अब दक्षिण की ओर से आने वाली नदियों को देखें तो एक नदी है, नाम है शंकिनी, दूसरी नदी है डंकिनी नदी। इसके अलावा बीजापुर जिले से उद्गमित होती है एक नदी, नाम है क्या, तो नाम है बेरुड़ी नदी। कौन सी नदी, बेरुड़ी। इसके अलावा एक नदी है, नाम है चिंता वागु। तो मुख्य रूप से कौन-कौन सी नदियां हैं? तो हमने देख लिया नारंगी, बोर्डिंग, गुडरा, निबरा, कोटरी, फिर हमने देखा बेरुड़ी, फिर देखा चिंतावागु, फिर देखा शंकिनी, डंकिनी, जिसका संगम होता है दंतेवाड़ा में और नदी कहलाती है शंकिनी डंकिनी नदी। अब हमारे प्रश्न में क्या पूछा गया था? तो पूछा गया था बेरुड़ी नदी के संदर्भ में। तो हमने क्या देखा, बेरुड़ी किसकी सहायक है? तो बेरुड़ी नदी असल में इंद्रावती नदी की सहायक नदी है। तो प्रश्न पर वापस आते हैं, हमने क्या देखा, यह जो बेरुड़ी नदी है, तो यह जो नदी है किसकी सहायक है? तो इंद्रावती नदी की। अब चूंकि इंद्रावती दिया हुआ है किस पे, तो ऑप्शन सी पे, तो सही ऑप्शन क्या होने वाला है इस प्रश्न का? तो होने वाला है ऑप्शन सी इस दूसरे प्रश्न के लिए। तो यह हो गया हमारा दूसरा प्रश्न। अब चलते हैं अपने तीसरे प्रश्न की ओर। अब तीसरे प्रश्न में हमें सुमेलित करना है जलप्रपातों को और जिलों को। जलप्रपात में है हांदावाड़ा इंदुल, फिर है चर्रे मर्रे, फिर है फुलपाड़ इंदुल और उसके बाद है प्रतापगिरी। तो देखिए यह जो मैप है बस्तर संभाग का, इस बस्तर संभाग में एक जिला है कांकेर और इसी कांकेर जिले में एक जलप्रपात नाम है क्या, तो नाम है चर्रे मर्रे। बुक्स में नारायणपुर भी देगा आपको, प्लीज आप इसका आंसर कांकेर लेंगे। उसके बाद एक जलप्रपात है इस नारायणपुर जिले में, नाम है क्या, तो नाम है हांदावाड़ा इंदुल। हांदावाड़ा इंदुल के संदर्भ में बता दूं कि इसको भी बुक्स में आपको बीजापुर मिलने वाला है, आप इसको नारायणपुर लेना, पीएससी ने आंसर नारायणपुर लिया है। इसके बाद एक जलप्रपात है इस दंतेवाड़ा जिले में, नाम है क्या, तो नाम है फुलपाड़ इंदुल। क्या नाम है? फुलपाड़ इंदुल। और फाइनली इस सुकमा जिले में एक जलप्रपात है, नाम है क्या, तो नाम है प्रताप गिरी जलप्रपात। तो हमने क्या देखा, चर्रे मर्रे कांकेर में, हांदावाड़ा इंदुल नारायणपुर में, फुलपाड़ इंदुल दंतेवाड़ा में और सुकमा में देखा है हमने प्रतापगिरी जलप्रपात को। प्रश्न पर वापस आते हैं। हंदवाड़ा इंदुल जो है हमने कहा देखा है, इसे हांदावाड़ा इंदुल भी कहा जाता है, तो यह देखा है हमने नारायणपुर जिले में। इसके बाद है चर्रे मर्रे, चर्रे मर्रे को देखा है कांकेर में। फुलपाड़ इंदुल, फुलपाड़ इंदुल को कहां देख लिया, तो दंतेवाड़ा में, और प्रतापगिरी को देखा है सुकमा में। अब देखिए, अब हम पेयर बना लें तो क्या बनेगा, ए वन ए वन के बाद है बी थ्री, उसके बाद है सी टू और अंततः है डी फोर। तो क्या पेयरिंग हो गई? A one, B three, C two और डी फोर। अब इसका मिलान करें ऑप्शन से, तो देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया है A one, B three, C two और डी फोर, और इसीलिए ऑप्शन डी जो है वह सही ऑप्शन है हमारे इस तीसरे प्रश्न के लिए। तो यहां समाप्त होता है हमारा तीसरा प्रश्न। नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पे, जिसपे फिर से हमें सुमेलित करना है किसे, तो पुरातात्विक स्थलों को करना है जिलों से। पुरातात्विक स्थलों में क्या है, तो गोटी टोला, कोरकोटी और बारसूर। अब देखिए यह जो मैप है बस्तर संभाग का, बस्तर संभाग में यह जिला है कांकेर। कांकेर जिले का एक तहसील नाम है क्या, चारामा, और इसी चारामा में है एक पुरातात्विक स्थल, नाम है क्या, तो नाम है गोटी टोला। क्या नाम है, तो गोटी टोला। उसके बाद यह जो जिला है यह कौन सा, तो कोंडागांव। कोंडागांव जिले में एक तहसील नाम है केशकाल। इस केशकाल में एक नवीन पुरातात्विक स्थल, क्या नाम है, तो नाम है कोरकोटी। क्या नाम है, कोरकोटी। और अंततः यह है हमारा दंतेवाड़ा जिला। दंतेवाड़ा जिला में उत्तर की ओर एक तहसील है, नाम है क्या, गिदम। और इस गिदम तहसील में है बारसूर, जो कि है क्या, एक पुरातात्विक स्थल। तो हमने क्या देखा, गोटीटोला कांकेर, बारसूर देखा है हमने, दंतेवाड़ा, कोरकोटी को देखा है कहां, कोंडागांव में। अब नेक्स्ट वापस आ जाए हम क्वेश्चन पे, तो गोटीटोला कहां देखा हमने, तो देखा कांकेर में। कोरकोटी को कहां देखा है, तो कोंडागांव में। बारसूर को कहां देखा, तो दंतेवाड़ा में। अब पेयरिंग कर लो, क्या हो गया, ए थ्री, उसके बाद क्या है, तो है बी वन, और उसके बाद क्या है, तो है सी टू। अब इसका मिलान करें ऑप्शंस में, तो देखिए ऑप्शन सी में दिया है ए थ्री, बी वन और सी टू, और इसीलिए ऑप्शन सी जो है वह इस चौथे प्रश्न का होने वाला है सही उत्तर। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने पांचवें प्रश्न पे। अब पांचवें प्रश्न में क्या करना है, तो बताना है निम्न में से कौन सा कथन सही है। पहला कथन है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में है। दूसरा कथन है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें प्रोजेक्ट टाइगर लागू है। अगला कथन है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। चौथा कथन कहता है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। अब देखिए यह है बस्तर संभाग का मैप। इस बस्तर संभाग में एक जिला है जिसका नाम है बीजापुर, और इस बीजापुर जिले में है हमारा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। अब यह जो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, मैं बता दूं इसका गठन जो है वर्ष था 1978 और 1978 में गठन के साथ यह बना छत्तीसगढ़ का पहला राष्ट्रीय उद्यान या सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान। क्षेत्रफल की बात करूं तो क्षेत्रफल है 1258 वर्ग किलोमीटर और क्षेत्रफल के अनुसार यह छत्तीसगढ़ का दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, पहला गुरु घासीदास है। क्षेत्रफल है 1441 स्क्वायर किलोमीटर या 1441 वर्ग किलोमीटर। इसके अलावा आपको यह भी बता दूं, इसमें बाघ परियोजना की शुरुआत हुई उन्नीस सौ बयासी तिरासी से, जिसे हम प्रोजेक्ट टाइगर भी कहते हैं, और यह छत्तीसगढ़ का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जहां पर प्रोजेक्ट टाइगर जो है वह लागू है। अब हम आ जाते हैं प्रश्न पर। तो प्रश्न पे पहला स्टेटमेंट है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में है, बिल्कुल सही। दूसरा स्टेटमेंट कहता है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें प्रोजेक्ट टाइगर लागू है, यह बात भी बिल्कुल सही। मैं आपको बता दूं प्रोजेक्ट टाइगर इंद्रावती के अलावा किसमें किसमें है, तो अचानक मार में है तथा सीता नदी और उदंती में जॉइंटली या संयुक्त रूप से। बयासी तिरासी में देख चुके हैं इंद्रावती, अचानक मार सीता नदी उदंती में 2006 से है। इसके बाद है तीसरा स्टेटमेंट, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है, यह स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही। चौथा स्टेटमेंट कहता है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा, यह स्टेटमेंट गलत, मैं बता चुका हूं सबसे बड़ा गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है। अब हमें क्या बताना है, कौन सा कथन सही है। अब सही में देखिए कथन एक भी सही है, दो भी सही है और तीन भी सही है, मतलब सही आंसर क्या होना चाहिए, तो ऐसा ऑप्शन जो बताए कथन एक दो तीन दोनों सही है, और ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन ए जिसमें देखिए दिया हुआ है एक दो तीन तीनों सही, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह हमारे पांचवें प्रश्न का सही उत्तर है। तो अगला है हमारा छठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन इंद्रावती की सहायक नदियां हैं। तो याद करिए उस प्रश्न पे जिसमें मैं बता रहा था इंद्रावती की सहायक नदियों के बारे में, तो मैंने क्या बताया था, नारंगी, कोटरी, चिंतावागु, गुडरा, ये सभी वे नदियां हैं जो कि किसकी सहायक हैं, इंद्रावती की। मलगेर के बारे में बता दूं, असल में मलगेर जो है वह शबरी की सहायक नदी है, और बाघ जो है यह असल में वेन गंगा की सहायक नदी है, और वेन गंगा आगे चल के किसकी सहायक बन जाती है, तो गोदावरी नदी की सहायक बन जाती है। तो एक बार इस मैप को हम वापस से देख लें। हमने क्या देखा, ये इंद्रावती, इसकी सहायक नारंगी भी है, बोर्डिंग भी है, गुडरा भी है, निबरा भी है, कोटरी भी है और बेरुड़ी और चिंतावागु। ऑप्शंस में क्या क्या, तो ऑप्शंस में हमने नारंगी देख लिया, हमने क्या देखा, गुडरा देखा, हमने कोटरी देखा और हमने क्या देखा, तो चिंतावागु। इसके अलावा ध्यान में आप यह रखना कि यह है हमारी शबरी नदी और इसी शबरी की सहायक बन जाती है कौन सी, तो मलगेर नदी। अब राजनांदगांव से एक नदी निकलती है, नाम है क्या, बाघ, और बाघ किसकी सहायक है, तो वेन गंगा की। और यह जो वेन गंगा है आगे चल के यह किसकी सहायक है, तो गोदावरी नदी की। बहरहाल प्रश्न पे वापस आते हैं। इंद्रावती की सहायक नदियां कौन सी, तो नारंगी देख चुके हैं, गुडरा देख चुके हैं, कोटरी देख चुके हैं, चिंतावागु। मलगेर और बाघ जो है यह दोनों इंद्रावती की सहायक नदियां नहीं है। तो सही क्या है, नारंगी, कोटरी, चिंतावागु और गुडरा, मतलब ए बी सी और ई। अब सही ऑप्शन क्या होना चाहिए, तो कोई भी ऐसा ऑप्शन जो बताए ए बी सी और ई। ऐसा ऑप्शन देखिए कौन सा है, तो ऑप्शन बी है जिसमें दिया है ए बी सी और ई, और इसीलिए ऑप्शन बी जो है वह हमारे छठे प्रश्न का सही उत्तर है। अगला है हमारा सातवां प्रश्न जिसमें बताना है निम्न में से कौन सा कथन गलत है। ध्यान रखना, सही नहीं बताना है, बताना है कौन सा गलत है। अब ध्यान रखें, पहला स्टेटमेंट कहता है बारसूर छिंदक नागवंशियों की राजधानी थी, तो जी हां बिल्कुल बारसूर छिंदक नागवंशी राजाओं की राजधानी थी। यह दंतेवाड़ा जिले में स्थित है, तो ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि यह दंतेवाड़ा जिला के गिदम तहसील में स्थित है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है यह बस्तर क्षेत्र में मंदिरों और तालाबों के शहर के रूप में जाना जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस बारसूर से लगभग 146 मंदिर और 146 तालाब होने के साक्ष्य मिलते हैं और इसीलिए बस्तर क्षेत्र में इसे मंदिरों और तालाबों के शहर के रूप में जाना जाता है, इसीलिए यह तीसरा स्टेटमेंट भी सही है। उसके बाद चौथा स्टेटमेंट है प्रसिद्ध बत्तीसा मंदिर बारसूर में स्थित है। तो जी हां, प्रसिद्ध बत्तीसा मंदिर जो असल में शिवजी का ही मंदिर है। इसका नाम बत्तीसा क्यों है? क्योंकि 32 स्तंभों पे इस मंदिर का मंडप जो है लगा हुआ है। यह जो प्रसिद्ध बत्तीसा मंदिर है यह भी बारसूर में ही स्थित है। मतलब देखा जाए तो जो चारों स्टेटमेंट है असल में है सही, और हमें क्या बताना है कौन सा गलत है। तो इस कंडीशन में जब 1 2 3 और 4 जो दिए हुए चारों स्टेटमेंट है ये तो सब सही है, तो सही ऑप्शन क्या होना चाहिए? तो क्या ऑप्शन ए सही होगा जिसमें बताया गया है सिर्फ 2 और 4 सही है? तो ऐसा तो हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि 1 और 3 भी तो सही है।
क्या ऑप्शन बी को हम लगा सकते हैं जिसमें दिया है दो तीन चार सही है? तो इसे भी नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि एक भी तो सही है। और सी को नहीं लगा सकते क्योंकि इसमें बताया गया है सिर्फ तीन और चार सही है, जबकि एक और दो भी तो सही है। मतलब ऑप्शन ए, बी और सी जो है इन तीनों को हम नहीं लगा सकते। तो बचा क्या? ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं, और इसीलिए ऑप्शन डी जो है वह हमारे सातवें प्रश्न का होने वाला है सही उत्तर। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने आठवें प्रश्न पर, जिसपे सुमेलित करना है। अब सुमेलित करना है जिलों को मंदिरों से। तो पहले है कोंडागांव जिला, फिर है बीजापुर, फिर है सुकमा, फिर है बस्तर। मंदिरों में देखिए क्या है, तो महालक्ष्मी मंदिर, भैरमदेव मंदिर, चिटमिटिन देवी मंदिर, उसके बाद है नारायण पाल मंदिर। अब देखिए यह है बस्तर संभाग का मैप। इस बस्तर संभाग में एक जिला नाम है कोंडागांव, और इस कोंडागांव जिले में है टाटामारी, और इसी टाटामारी में है प्रसिद्ध महालक्ष्मी मंदिर। उसके बाद इस बस्तर जिले में नारंगी नदी और इंद्रावती नदी के संगम के नजदीक है एक ग्राम, नाम है नारायण पाल, और इसी नारायण पाल ग्राम में है प्रसिद्ध विष्णु मंदिर, जिसे नारायण पाल मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद यह है दक्षिणतम जिला छत्तीसगढ़ का नाम है सुकमा। सुकमा में एक जगह नाम है केरला पाल, और इस केरला पाल में है प्रसिद्ध चिटमिटिन माता मंदिर, और यह है बीजापुर जिला, और बीजापुर जिले के भैरमगढ़ में है भैरमदेव मंदिर। तो हमने क्या जाना, टाटामारी में महालक्ष्मी मंदिर, टाटामारी कोंडागांव जिले में, नारायण पाल नारायण पाल मंदिर या विष्णु मंदिर कहां पर, बस्तर जिले में, केरला पाल सुकमा जिले में चिटमिटिन माता मंदिर, उसके बाद भैरमगढ़ बीजापुर जिले में भैरम देव मंदिर। अब प्रश्न पर वापस आते हैं तो कोंडागांव से मिलान हो सकता है महालक्ष्मी मंदिर का, बीजापुर से भैरम देव मंदिर का, सुकमा से चिटमिटिन देवी मंदिर का, और बस्तर से हो सकता है नारायण पाल मंदिर का। मतलब अगर पेयरिंग कर दें तो क्या हो गया, A one, B two, C three और डी फोर। अब ऑप्शंस को देखिए तो ऑप्शन ए में ही दिया है A one, B two, C three और डी फोर, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है वह हमारे आठवें प्रश्न का सही उत्तर है। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने नौवें प्रश्न पे। अब देखिए नौवें प्रश्न पे हमें सुमेलित करना है संगमों को और नदियों को। तो संगम में देखिए दिया है क्या, तो दंतेवाड़ा, नारायणपाल, उसके बाद है भद्रकाली, उसके बाद है कुनावरम। नदियों में इंद्रावती, गोदावरी, शंकिनी डंकिनी, इंद्रावती नारंगी और गोदावरी शबरी। अब देखिए ये हमारा बस्तर संभाग। बस्तर संभाग में सबसे पहले मैं बना देता हूं कौन सी नदी, तो नदी इंद्रावती। अब ये इंद्रावती नदी है। अब इस इंद्रावती नदी से संगम करती है गोदावरी नदी। उसके बाद एक नदी है जिसका नाम है सबरी नदी। इस सबरी नदी से भी संगम होता है किसका? तो होता है इस गोदावरी नदी का। अब देखिए संगमों की बात करें तो सबसे पहले मैं बता दूं कि एक नदी है, नाम है क्या? तो नाम है नारंगी नदी। और नारंगी नदी का संगम होता है इस इंद्रावती नदी से। कहां होता है संगम? तो होता है नारायणपाल बस्तर जिले में। उसके बाद है दो नदियां, एक है शंकिनी नदी और दूसरी है कौन सी नदी? तो डंकिनी नदी। अब शंकिनी डंकिनी नदी का संगम कहां पर होता है? तो होता है दंतेवाड़ा में। और आगे चलकर यह दोनों जो नदियां हैं इसके संगम के पश्चात कहलाती हैं शंकिनी डंकिनी और सहायक बन जाती है इसी इंद्रावती की। फिर इंद्रावती और गोदावरी जो नदी है इसका संगम कहां पर है? तो ध्यान रखना जगह का नाम है भद्रकाली। और इसी गोदावरी का इस शबरी नदी से संगम होता है कहां? तो कुनावरम में। कहां पर? तो ध्यान रखना जगह है आंध्र प्रदेश। अब प्रश्न पर वापस आ जाएं तो दंतेवाड़ा में हमने क्या देखा है? शंकिनी और डंकिनी नदियों का संगम। नारायणपाल में क्या देखा था हमने? तो देखा था इंद्रावती और नारंगी का संगम। भद्रकाली में किस नदियों का संगम देखा है? तो हमने देखा है इंद्रावती और गोदावरी का, और कुनावरम में देखा है गोदावरी और शबरी नदियों का संगम। अब अगर हम बना दें पेयर्स तो क्या हुआ? ए टू, उसके बाद है बी थ्री, उसके बाद है सी वन और है डी फोर। तो A two, B three, C one और डी फोर। अब अगर ऑप्शंस को देखिए तो ऑप्शन बी में ही दिया है A two, B three, C one और डी फोर, और इसीलिए ऑप्शन बी जो है वह हमारे नौवें प्रश्न का सही उत्तर है। तो यह था हमारा नौवां प्रश्न। अंततः हम आ जाते हैं अपने दसवें प्रश्न पे। तो देखिए दसवां प्रश्न है जिसमें सुमेलित करना है जिलों को और पहाड़ियों को। पहाड़ी कौन-कौन सी है समझ लीजिए। तो पहले है अलबका, फिर है छोटे डोंगर, फिर है गड़िया, उसके बाद है बड़े डोंगर। अब मैप पर आ जाएं तो इस बीजापुर जिले में एक पहाड़ी नाम है क्या? तो नाम है अलबका। और इस नारायणपुर जिले में एक पहाड़ी नाम है क्या? तो नाम है छोटे डोंगर। वहीं कोंडागांव जिले में है बड़े डोंगर, और इस कांकेर जिले में है गड़िया पहाड़। तो कांकेर में गड़िया पहाड़, नारायणपुर में छोटे डोंगर, हमने देखा कोंडा गांव में बड़े डोंगर और बीजापुर में अलबका पहाड़ी। प्रश्न पर वापस आए तो हमने क्या देखा? हमने देखा कोंडा गांव में है क्या तो बड़े डोंगर, कांकेर में है क्या तो गड़िया, उसके बाद नारायणपुर में क्या देखा है तो देखा छोटे डोंगर को, और बीजापुर में देख लिया हमने अलबका। अब पेयरिंग कर दो तो क्या हो गया ए फोर, उसके बाद है बी थ्री, इसके बाद है सी टू और डी वन। तो A four, B three, C two और डी वन। अब अगर ऑप्शंस से इसका मिलान करें, किसका, A four, B three, C two और डी वन का, तो देखिए ऑप्शन डी में ही दिया है A four, B three, C two और डी वन, और इसीलिए यह जो ऑप्शन डी है यही है हमारे दसवें प्रश्न का सही उत्तर। तो यह थे दस कुछ अच्छे और कंसेप्चुअल प्रश्न छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग से। मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरी आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube Channel को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।